Hello dear student, video thumbnail से ही आपको पता लग गया होगा कि आज जो इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए लाए हैं वो किस टॉपिक पर है। तो यहाँ पर दुर्ग विश्वविद्यालय के द्वारा जो आपका प्रायोगिक परीक्षा की समय सारणी जारी कर दी गई है। काफ़ी जो स्टूडेंट हैं वो प्रायोगिक में ही सप्ली आए हुए हैं, या तो वे अब्सेंट थे या कॉलेज के द्वारा उनके जो रिज़ल्ट है उसमें गड़बड़ी करके अब्सेंट कर दिया गया है, या कई जो स्टूडेंट हैं वो सच में सप्ली आए हुए हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न वाला जो पार्ट है वो प्रायोगिक एग्ज़ाम का ही है यहाँ पे कि किस प्रकार से आपका प्रायोगिक जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा वो कंडक्ट होगा। तो इस वीडियो में आपको उसकी पूरी डिटेल बताई गई है। यहाँ पर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले नोटिफिकेशन आप डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे जो कि दुर्ग विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया है। यहाँ पर चाहे आप B A, B S C, B com, B C A या जो भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं यूजी कक्षा के, तो आपका जो एग्ज़ाम है वो डेट यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि 13 सितंबर 2022 से 17 सितंबर 2022 के मध्य आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होंगे। अब किस प्रकार से होंगे इसकी जानकारी विश्वविद्यालय के द्वारा नहीं दी गई है। यहाँ पर आप जो है अपने कॉलेज का जो नोटिस बोर्ड है उसका अवलोकन करें इसके लिए कि आपका एग्ज़ाम किस प्रकार से होगा। साथ ही जो मेन पॉइंट है यहाँ पे आपका एग्ज़ाम जो होगा, आप दुर्ग विश्वविद्यालय से संबंध किसी भी महाविद्यालय से हो, कोई भी डिस्ट्रिक्ट से हो, यहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम है वो दुर्ग में कंडक्ट होंगे। यानी कि अगर आप प्रैक्टिकल विषय में सप्ली आए हुए हैं तो आपको दुर्ग जा कर के एग्ज़ाम जो है वो देना होगा। जब आपका समय सारणी जारी किया जाएगा तो वहाँ पे बताया जाएगा कि आपको कौन सा महाविद्यालय मिला है जहाँ पर जा कर के आपको अपना प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देंगे। यहाँ पर कुछ विशेष एग्ज़ाम सेंटर दिए गए हैं आपका प्रैक्टिकल के लिए, तो डिस्प्ले पर आप देख पा रहे होंगे। अगर आप B A first year, second year, final year के जो स्क्रीन पर दिख रहा सब्जेक्ट है, जैसे कि होम साइंस हो गया, psychology, geography, dance, driving and painting, functional English, music, insurance, vocal instrument, environment studies में आए हुए हैं, तो इसके लिए आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो शासकीय डॉक्टर वामन वासुदेव पाटनकर कन्या महाविद्यालय दुर्ग आपका एग्ज़ाम सेंटर रहेगा। ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ पे BSc first year, second year, final के बॉटनी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, जूलॉजी, साथ ही बीए बीएड के psychometric assessment, viva voce and teaching experience का जो एग्ज़ाम सेंटर रहेगा वो भिलाई महिला महाविद्यालय सेक्टर नाइन भिलाई में होगा। उसी प्रकार से BSc second year, final year के जो यहाँ पे biotechnology, microbiology, industrial microbiology, geology, anthropology, industrial chemistry, environment study में अगर आप जो है वो सप्ली आए हुए हैं तो आपको शासकीय विश्वनाथ यादव तामस्कर स्नातकोत्तर स्वशासी महाविद्यालय दुर्ग में एग्ज़ाम सेंटर आपको रहेगा। ठीक है, इसी प्रकार से BSc first year, second year, final के जो कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं जो प्रैक्टिकल में सप्ली आए हुए हैं। साथ ही बीएससी थर्ड ईयर मैथमेटिक्स के जो programming in C optional subject को चूज़ किए होंगे और उसमें सप्ली आए हैं। साथ ही बीसीए फर्स्ट सेकंड और फाइनल ईयर के और बीकॉम फर्स्ट सेकंड फाइनल ईयर के जो COMPUTER एप्लीकेशन के स्टूडेंट हैं या जो इन्वायरमेंट सब्जेक्ट में सप्ली आए हुए हैं, उनका जो एग्ज़ाम सेंटर होगा वो साई महाविद्यालय सेक्टर सिक्स भिलाई में होगा। ठीक है, यहाँ पर आपको यह समझने की ज़रूरत है कि आप चाहे राजनांदगांव से हो, बेमेतरा से हो, दुर्ग से हो, कबीरधाम से हो, आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो दुर्ग में दिया गया है। दुर्ग के जो ये कॉलेज दिए हैं आपको चार कॉलेज, तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप जिस सब्जेक्ट में आए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको जो चार महाविद्यालय दिए हैं वहाँ पे एग्ज़ाम के लिए जाना होगा। एग्ज़ाम किस प्रकार से होगा इसके लिए आप अपने कॉलेज के जो नोटिस बोर्ड है उसका अवलोकन करते रहें। साथ ही आपके कॉन्टैक्ट में जो भी कॉलेज के टीचर होंगे उनसे कॉन्टैक्ट करके आप जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, और आगे जैसे कोई और जानकारी आती है तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको बताया जाएगा। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, आपको उसकी जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी वो दे दी जाएगी। साथ ही नए हैं और पहली बार आए हैं हमारे चैनल में तो इस तरह से दुर्ग विश्वविद्यालय की और भी नई नई इन्फॉर्मेशन के लिए हमारा जो चैनल है वो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इस तरह के जो इन्फॉर्मेशन है वो आप तक लेकर आते रहेंगे।